Good evening friends, मैं Amit Kumar Gupta एडवोकेट अपने Income Tax के केसेस की सीरीज में आज जो केस आप लोगों के सामने डिस्कस करूंगा उस केस का नाम है mister RAMESH KOCHAR versus income tax officer. ये केस 26 अप्रैल 2022 को डिसाइड किया गया। बहुत ही लेटेस्ट जजमेंट है DELHI ITAT का और बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट है। Demonetization पीरियड के अंदर जो कैश असेसीज ने अपने बैंक में जमा किया, ये एक पॉजिटिव डिसीजन है assessee के फेवर में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है उन सारे केसेस को डील करने में जिन केसेस के अंदर Demonetization के टाइम पे assessee ने Cash deposit किया। फ्रेंड्स, केस के फैक्ट्स इस तरीके से हैं। Assessee का इलेक्ट्रिकल का बिजनेस था। Assessee ने 37 लाख रुपए के करीब Demonetization पीरियड के अंदर कैश जमा किया था। ये जो Demonetization पीरियड के अंदर जो कैश जमा किया था ये पुरानी करेंसी के अंदर जमा किया गया था, 500 के और 1000 के नोट्स थे। जो भी कैश जमा किया गया, assessee ने ये कहा कि साहब मैंने अपना माल बेचा है इस पीरियड के अंदर, जो मैंने माल बेचा था वो मैंने प्रॉपरली अपनी VAT रिटर्न्स के अंदर इनकॉर्पोरेट किया है और उसके बाद प्रॉपर मेरा ऑडिट हुआ है और ऑडिट के अंदर कोई भी चार्टर्ड अकाउंटेंट ने कोई भी नेगेटिव पॉइंट जो है मेरी अपनी ऑडिट रिपोर्ट के अंदर नहीं कहा। इसके अलावा डिपार्टमेंट का एक जो मेन पॉइंट था वो ये खत था कि साहब जो assessee का Cash deposit हुआ है वो खाली Demonetization पीरियड में हुआ है, इसके अलावा जो है assessee की कोई भी हिस्ट्री नहीं है Cash deposit करने की, इतना Cash deposit करने की, और उसके बाद भी नहीं किया गया। तो खाली जो डिपार्टमेंट का पॉइंट था वो खाली ये पॉइंट था कि साहब assessee का Demonetization पीरियड में कैश जमा हुआ है, बाकी जो कैश जमा हुआ assessee ने अपनी सेल के अंदर उसको दिखाया। Assessee का यह कहना था कि साहब ये मैंने अपनी बुक्स में प्रॉपर एंट्री की है, वाउचर नंबर मैंने प्रॉपर डाला है, बिल नंबर प्रॉपर है, और मैक्सिमम नंबर ऑफ केसेस में assessee का यह कहना था कि साहब जिसको मैंने माल बेचा है उसकी आइडेंटिटी भी प्रूव होती है। ये एक assessee का इस केस में स्ट्रॉन्ग पॉइंट था। लेकिन असेसिंग ऑफिसर साहब को हमने देखा है कि मैक्सिमम केसेस के अंदर Demonetization के अंदर डिपार्टमेंट ने assessee का एडिशन किया और उन केसेस के अंदर जहां पे डिपार्टमेंट को पूरे साल भर Cash deposit नहीं मिला या पिछले सालों में उस पीरियड में कैश जमा नहीं था, डिपार्टमेंट ने खाली ये देखा कि साहब Demonetization का पीरियड जो सेम यदि उससे पिछले साल में चले जाते क्या उन सालों में कैश जमा है, तो that was the criteria which the department was taking for making the additions. But in this particular case assessee made the addition of, uh, near about 37 lakh. Assessee जो है वो सीआईटी अपील साहब के पास गया, सीआईटी अपील साहब ने assessee को एक टॉफी पकड़ा दी और ये कहा कि 3 लाख रुपए की एडिशन जो है वो कम कर दी।
नेशनल फेसलेस अपील सेंटर ने। Assessee जो है वो इस अपील के अगेंस्ट जो है वो ITAT गया। ITAT ने जो इस केस के अंदर अपनी फाइंडिंग्स दी, वो फाइंडिंग्स फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है अपने केस को लड़ने के लिए ITAT के अंदर। और क्योंकि ये DELHI ITAT का जजमेंट है तो, तो, तो DELHI में तो ये डायरेक्टली Demonetization के सारे केसेस के अंदर ये केस जो है वो मील का पत्थर साबित होगा। सबसे पहली बात ITAT ने कही, undisputed fact that on the aforesaid sales VAT as per the applicable rates has been paid by the assessee. ITAT ने कहा कि जो भी assessee ने कैश जमा किया है उसके रिस्पेक्टिव sales दिखाई है और जो उसका VAT है वो assessee ने जमा किया है। The payment of VAT is also reflected in the VAT returns filed by the assessee with the Department of Trade and Tax. उन्होंने कहा कि जो VAT जमा किया है वो भी assessee की VAT की रिटर्न्स में दिखाई दे रहा है। थर्ड पॉइंट, ITAT ने कहा कि revenue has not placed any material on record to demonstrate that the details of cash sales filed by the assessee are fictitious और बोगस। कहने का तात्पर्य यह है कि डिपार्टमेंट को यह बताना था कि जो आप जिसका एडिशन आपने किया है आपको ये बताना है कि ये sales बोगस है या fictitious है, लेकिन डिपार्टमेंट कुछ भी ऐसा रिकॉर्ड पे नहीं ला पाया। चौथा पॉइंट, ITAT ने कहा कि revenue has not placed any material on record to demonstrate that the VAT return filed by the assessee before the appropriate authorities have been rejected by the authorities. ITAT ने कहा कि जो VAT returns assessee ने VAT department में जमा किए उन्होंने भी एक्सेप्ट कर लिया, उन्होंने भी रिजेक्ट नहीं की, तो आप क्यों रिजेक्ट करते हैं इनकी VAT returns को? It is also a fact that the assessee is having only one source of income which is also not in dispute. ITAT ने कहा कि जो assessee है उसका एक ही मेन सोर्स ऑफ इनकम है, आप ये भी नहीं कह सकते कि assessee जो है किसी और सोर्स से ये पैसा लाया है। नेक्स्ट बात जो ITAT ने ये कही कि जो assessee है उसने अपनी sales जो है वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर दिखा दी है, अब आप उसी अमाउंट को दोबारा उसकी इनकम में ऐड करना चाहते हो। फर्दर ITAT ने ये कहा कि जो sales assessee ने अपनी sales रिटर्न में ले ली है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ले ली है, आपने उसकी कॉरस्पॉन्डिंग परचेज को भी रिजेक्ट नहीं किया, आपने assessee की बुक्स भी रिजेक्ट नहीं करी। नेक्स्ट पॉइंट, ITAT ने कहा कि when the sales have been accepted as revenue the same could not have been against added as income. जब assessee ये कह रहा है कि जो माल मैंने माल बेचा मैंने अपनी sales में ले लिया, तो अब आप उसको दोबारा इनकम में कैसे ऐड कर दोगे? तो इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए जो ITAT का ये जो जजमेंट है फ्रेंड्स, ये कैश डिपॉजिट्स के केस में बहुत एक मील का पत्थर साबित होगा उन केसेस को डील करने में जहां पे assessee ने Demonetization के द्वारा, के दौरान जो है वो माल बेचा।
मजे की बात यह है कि इस पॉइंट में कहीं पे भी ये पॉइंट नहीं आया कि साहब जो Demonetization के टाइम पे assessee ने माल बेचा उस टाइम तो assessee को वो करेंसी लेना ही अलाउ नहीं था 500 और 700 रुपए की, तो चाहे assessee ने वो करेंसी 500 या, अ, 1000 रुपए के नोट्स की ली या नहीं ली, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता इस केस के मुताबिक। तो friends, this case is very important in dealing with demonetization cases in which the cash was deposited by the assessees and the d-, department was taking the main point that the same cash has not been deposited in the, uh, corresponding peri-, uh, period in the previous years, or there is no cash pattern of depositing the cash by the assessee, but only during the demonetization period the assessee is depositing the cash. So this is, uh, the decision which is in favor of the assessee, and this is a very important judgment. Once again, I am repeating the name of the case. The name of the case is Mr. RAMESH KOCHAR versus the Income Tax Officer versus Ward 45-1 Delhi. Friends, at the end of my this video, I appeal to you that if you like my channel, then please subscribe my channel and press the bell icon so that I may be motivated in making more videos and more interesting videos on the income tax case laws. Thank you friends. Good evening.